दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, बिहार में अभी ज़मीन सर्वे की प्रक्रिया चल रही है और इसके लिए ऑनलाइन आवेदन लिया जा रहा था। जितने भी लोगों को ज़मीन सर्वे का काम करवाना है, उन सभी को ऑनलाइन आवेदन करना था। ऑनलाइन आवेदन करने में अब यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा समस्या हो चुका है। इसका जो भूलेख बिहार का ऑफिशियल वेबसाइट है, वो क्रैश हो चुका है। इसके अंतर्गत अभी आवेदन नहीं हो पा रहा है। तो कैसे आप लोगों को आवेदन करना है, कैसे आपका आवेदन होगा, कैसे आप लोगों को सर्वे करवाना है, संपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि जो भी इस प्रकार की अपडेट होगी वो सबसे पहले आपको मिलती रहेगी। साथ ही हमारे व्हाट्सएप चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। हमारे व्हाट्सएप चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, क्योंकि जो भी छोटी बड़ी अपडेट आती है, जिस टॉपिक पर हम वीडियो नहीं बना पाते हैं, उसकी जानकारी सबसे पहले हम अपने व्हाट्सएप चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचाते हैं। तो हमारे व्हाट्सएप चैनल से जुड़े रहिएगा तो आपको हर एक छोटी बड़ी अपडेट की जानकारी सबसे पहले मिलती रहेगी। अब दोस्तों यहाँ पर देखेंगे, बताया गया है जमीन सर्वे स्व घोषणा का नहीं कर पा रहे ऑनलाइन आवेदन सर्वर दो दिन से ठप, यानी कि इसका जो सर्वर है वो दो दिनों से काम नहीं कर रहा है, इसके लिए ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पा रहे हैं लोग। तो ऐसे में आपका कैसे आवेदन होगा उसका संपूर्ण जानकारी इसमें दिया गया है। ऊपर बताया गया है परेशानी मजबूरी में लोग ऑफलाइन आवेदन के लिए शिविर में पहुंच रहे हैं, यानी कि ऑनलाइन आवेदन नहीं हो पा रहा है। तो ऐसे में लोग जो है शिविर में जाकर ऑफलाइन आवेदन कर रहे हैं, लेकिन वहां से भी आप लोगों का जो आवेदन है वो ऑनलाइन ही पोर्टल पे अपलोड किया जाता है। तो इसमें भी समस्या देखने को मिल रहा है और जहां पर भी शिविर लग रहा है वहां पर काफी ज्यादा परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। नीचे बताया गया है जमीन सर्वे को लेकर स्व घोषणा के लिए जरूरी प्रपत्र टू को भरकर उसे ऑनलाइन आवेदन रैयत नहीं कर पा रहे हैं। कारण यह है कि राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के भूलेख एवं परिमार्जन जो निदेशालय की वेबसाइट है वो पिछले दो दिनों से ठप पड़ी है। इसके सर्वर में एरर बताया जा रहा है। इसी वेबसाइट से रैयत प्रपत्र टू भरकर ऑनलाइन जमा करते थे। इसके ठप होने की यह पहली घटना नहीं है। यानी कि दोस्तों इस वेबसाइट के माध्यम से जो भी जमीन के रैयत है वो सर्वे के लिए ऑनलाइन आवेदन कर रहे थे। जैसा कि आप जानते होंगे, आप लोगों को सर्वे करवाने के लिए प्रपत्र टू फॉर्म फिलअप करना है, तो ये जो है ऑनलाइन आवेदन भी आप कर सकते हैं। तो इसके लिए जो है रैयत ऑनलाइन आवेदन कर रहे थे, लेकिन उनको अब आवेदन करने में समस्या हो रही है, उनका आवेदन नहीं हो पा रहा है। तो ऐसे में जो ये समस्या है ये अभी का समस्या नहीं है, इस प्रकार से इससे पहले भी समस्या देखा गया था, लेकिन अभी कुछ ज़्यादा ही समस्या हो चुका है। तो यहाँ पर आप देखेंगे बताया गया है इसके ठप होने की यह पहली घटना नहीं है। जैसा कि हम आपको बताएं, पहले ही अक्सर व्यवसाय ठप हो जाती है। यहाँ पर कभी व्यवसाय ठीक रहने पर भी प्रपत्र टू का आवेदन ऑनलाइन नहीं हो पाता है। यानी कि इसका जो वेबसाइट है वो सही रहता है, जिस समय अच्छे से वर्क करता है उस समय भी यहाँ पर प्रपत्र टू का जो फॉर्म है वो फिलअप नहीं हो पाता है, उसका जानकारी दिया गया है। सर्वर में जगह नहीं है, यानी कि D L R S dot Bihar dot G O V dot in का जो ऑफिशियल साइट है इसके सर्वर में जगह नहीं है। जिस तरह से आपके मोबाइल फ़ोन में एक इंटरनल मेमोरी होता है, इस तरह से यहाँ पर जो है वेबसाइट का भी एक सर्वर होता है, उसमें जितना जगह रहेगा उतना ही वो लोड सह पाएगा। जैसे आपके फ़ोन में मान लीजिए बत्तीस जी बी का मेमोरी है, चौंसठ जी बी का मेमोरी लगा हुआ है, तो उसी अनुसार आप उसमें कुछ भी रख सकते हैं, उससे ज़्यादा का नहीं रख सकते हैं। ठीक सेम उसी प्रकार से यहाँ पर वेबसाइट का भी सर्वर होता है और सर्वर में जितना जगह रहता है उतना ही चीज़ को वो जो है रख पाता है। यहाँ पर बताया जा रहा है कि सर्वर में जगह नहीं है, जिसके कारण से ऑनलाइन आवेदन नहीं हो पा रहा है, ऐसा संदेश अंग्रेजी में लिखा आता है। यानी कि जब आप Apply करते हैं तो वहाँ पर जो है आपको बताया जाता है कि सर्वर में जगह नहीं है, यहाँ पर एरर आ रहा है। अब बताया गया है यहाँ पर जो आप लोगों को दस्तावेज अपलोड करना है, यही नहीं आवेदन के साथ दस्तावेज अपलोड करने की अधिकतम सीमा तीन एम बी है। यानी कि यहाँ पर जो आप लोगों को डॉक्यूमेंट अपलोड करना है वो मैक्सिमम तीन एम बी तक का फाइल आप अपलोड कर सकते हैं, उसका जानकारी दिया गया है। लेकिन दो एम बी से थोड़ी अधिक के दस्तावेज की फाइल भी अपलोड नहीं होती है। यानी कि दो एम बी तक का आपका डॉक्यूमेंट है तो इस वेबसाइट पर अभी अपलोड हो रहा है, लेकिन उससे अगर आपका ज़्यादा है तो फिर आपका जो डॉक्यूमेंट है वो इस पर अपलोड नहीं हो पा रहा है, उसका जानकारी दे दिया गया है। अब बताया गया है ऑनलाइन आवेदन नहीं होने से रैयत ऑफलाइन आवेदन के लिए शिविर में जा रहे हैं, वहां दलालों का बोलबाला है। यानी कि ऑनलाइन आवेदन जो लोग नहीं कर पा रहे हैं वे शिविर में जाकर ऑफलाइन आवेदन करते हैं तो वहाँ पर बहुत सारे दलाल उनके पीछे लग जाते हैं, उनसे कुछ पैसे भी ठग लिए जाते हैं, तो उसका भी जानकारी इसमें बता दिया गया है। तो इस प्रकार से जो अभी आप लोगों को समस्या देखने को मिल रहा है। अब बताया गया लगातार आ रही प्रपत्र टू के ऑनलाइन आवेदन नहीं होने की शिकायत, यानी कि ये जो शिकायत है वो लगातार आ रहा है। अब बताया गया प्रपत्र टू के आवेदन के लिए कागजात अपलोड की अधिकतम सीमा तीन एम बी यहाँ पर बताया गया है, लेकिन दो एम बी तक का ही यहाँ पर साइज ले रहा है, उसका जानकारी दे दिया गया है। दो एम बी से ज़्यादा का फाइल अपलोड नहीं हो रहा है। उसके बाद बताया गया है सूत्रों के अनुसार जमीन सर्वे में स्व घोषणा के लिए प्रपत्र टू का आवेदन ऑनलाइन नहीं कर पाने के कारण दूर दराज से रहने वाले लोग को परेशानी होने लगी है। दूर दराज के लोग भी भाग भाग कर अपने अपने गांव पहुंच रहे हैं। यानी कि जो भी लोग बाहर थे या फिर किसी दूसरे जिला में थे या अपने घर से कहीं दूर रहते थे, उनको जो है यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन करने में समस्या हो रही है, तो वे सभी लोग भाग भाग कर अपने घर पर आ रहे हैं ताकि जो है उनका आवेदन हो सके ऑफलाइन माध्यम से। अभी यहाँ पर जो है ऑनलाइन आवेदन करने में समस्या हो रही है। बताया जा रहा है यहाँ पर रैयत सर्वे शिविर में जाकर ऑफलाइन आवेदन करने के लिए मजबूर है। हालात यह है कि शिविर में भीड़ लग रही है। दूसरी तरफ स्व घोषणा के लिए प्रपत्र टू का आवेदन करने की गति भी धीरे पड़ गई है। पिछले दिनों समीक्षा बैठक में भी राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के जो मंत्री है दिलीप जायसवाल जी सर्वर धीमा होने और उससे हो रही परेशानी की चर्चा की। यानी कि दिलीप जायसवाल जी जो इसके मंत्री है उनके द्वारा यह जानकारी दिया गया कि जो सर्वर में धीमी हो रही है इस पर उनके द्वारा चर्चा किया गया। अब बताया गया उससे हो रही परेशानी के बीच जो है चर्चा किया। विभाग के सचिव राय जय सिंह ने कहा था कि बेल्ट्रॉन और स्टेट डाटा सेंटर से बात हो गई है। इसी महीने समस्या के समाधान का उन्होंने आश्वासन मंत्री दिलीप जायसवाल को दिया। इसके बावजूद सर्वर की समस्या बढ़ गया, इससे रैयत की परेशानी भी बढ़ गई है। यानी कि यहाँ पर जो है पहले यहाँ पर एक और समस्या आ रहा था जो कि सर्वर स्लो काम कर रहा था, उसके लिए यहाँ पर जो है जय सिंह के द्वारा यह दिलीप जायसवाल जी को बताया गया कि जो सर्वर का प्रॉब्लम है यानी कि जो स्लो वेबसाइट चल रहा है वो इसी महीने इसको दुरुस्त कर दिया जाएगा, वेबसाइट को फास्ट कर दिया जाएगा। लेकिन इसी बीच एक और समस्या आ गया कि अब जो है यहाँ पर किसी का ऑनलाइन आवेदन ही नहीं हो रहा है, तो ऐसे में यहाँ पर जो है काफ़ी ज़्यादा रैयतों को परेशानी हो रहा है। यहाँ पर बताया गया है डैशबोर्ड भी नहीं खुल रहा है, यानी कि इसका जो वेबसाइट का डैशबोर्ड है वो भी नहीं खुल पा रहा है। पाँच अक्टूबर तक पंद्रह हजार पंद्रह लाख पचपन हजार दो सौ तिरानवे ने की स्व घोषणा, यानी कि पाँच अक्टूबर दो हज़ार चौबीस से पहले जो है पंद्रह लाख पचपन हजार दो सौ तिरानवे लोग इसके लिए स्व घोषणा प्रपत्र भर चुके हैं। पाँच अक्टूबर को भी सभी जिला में प्रपत्र टू यानी स्व घोषणा से प्राप्त आवेदन की भी समीक्षा हुई थी। उस समय तक सभी जिला को मिलाकर कुल पंद्रह लाख पचपन हजार दो सौ तिरानवे रैयत ने अपने कागजातों को ऑनलाइन अपलोड किया था, जबकि उन्नीस लाख तिरानवे हजार तीन सौ चौहत्तर आवेदन सर्वे शिविर में ऑफलाइन मोड से मिले थे। तो यहाँ पर यह संपूर्ण जानकारी दिया गया है। यहाँ पर बताया गया है दलाल सक्रिय जमीन सर्वे के लिए ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पाने की स्थिति में रैयत ऑफलाइन आवेदन करने के लिए शिविर में जो है जा रहे हैं। वहाँ पर अधिकांश जगहों पर दलालों का बोलबाला है। ऐसे में ऑफलाइन आवेदन के बाद रैयत को पावती रसीद नहीं देने की शिकायत मिल रही है। यानी कि यहाँ पर जो है रैयत जब ऑफलाइन माध्यम से आवेदन करते हैं तो वहाँ पर उनको जो है इसका जो पावती रसीद होता है वो भी नहीं मिल पा रहा है, इतना ज़्यादा भीड़ चल रहा है और इसके जो है शिकायत भी आ रहा है। अब बताया गया है सर्वे कार्य संपन्न करवाने के नाम पर पैसे की मांग हो रही है। ऐसे में जमीन सर्वे के लिए ऑनलाइन आवेदन नहीं होने से भ्रष्टाचार चरम पर है और दलाल सहित उनसे जो पैसा है वो यहाँ पर लूटा जा रहा है। तो यहाँ पर जो है दलाल और कर्मी मिल करके यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लूट रहे हैं, जो कि ऑफलाइन माध्यम से आवेदन में ये समस्या आ रही है। लेकिन अभी जो है ऑनलाइन भी आवेदन नहीं हो रहा है और जो लोग ऑफलाइन आवेदन करने जा रहे हैं उनके पीछे दलाल लग जाते हैं और उनको यहाँ पर जो है बढ़िया से लूट लिया जाता है। तो संपूर्ण जानकारी इसमें दे दिया गया है। अब देखना ये होगा कि इसका जो सर्वर है वो कब तक काम करना शुरू करेगा। ऐसे में जब भी इसका सर्वर काम करना शुरू कर देगा, हम आपको वीडियो बना करके जानकारी दे देंगे। उसके बाद आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। अभी अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको ऑफलाइन माध्यम से ही आवेदन करना होगा। लेकिन जब भी आप ऑफलाइन आवेदन करने जाएंगे, जहां पर भी शिविर लगा हुआ है या फिर जहां पर भी शिविर कार्यालय है वहां पर जाकर आप ऑफलाइन आवेदन करते हैं, फिर भी उनके जो कर्मी हैं उनके द्वारा इस आपके जो दस्तावेज होते हैं उसको ऑनलाइन अपलोड किया जाता है। तो उसमें अभी समस्या चल रही है। तो ऐसे में आप लोगों का जो यहाँ पर दस्तावेज है वो कब से अपलोड होना शुरू होगा, जिसके विषय में तो ऐसा कुछ जानकारी नहीं दिया गया है। लेकिन उम्मीद है कि बहुत ही जल्द इस प्रॉब्लम को सोल्व कर दिया जाएगा और फिर से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू कर दिया जाएगा। जो कि अभी परेशानी आ रही है उस परेशानी को खत्म कर दिया जाएगा। तो जैसे ये सारा जानकारी आएगी हम आपको वीडियो बना करके जानकारी दे देंगे, या फिर हम अपने व्हाट्सएप चैनल के माध्यम से भी आपको अपडेट कर देंगे। तो हमारे व्हाट्सएप चैनल से जुड़े रहिएगा। जो भी अभी नोटिफिकेशन आया था उसके बारे में संपूर्ण जानकारी बता दिए। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।